अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करेंगे कि लिटरेचर बच्चों को Emotional Intelligence कैसे बनाता है और बच्चों की Emotional Intelligence क्यों ज़रूरी है। जब आप ये यूनिट पढ़ लेंगे तो आपको पता चलेगा कि Emotional Intelligence और मोरल डेवलपमेंट दोनों आपस में इंटरकनेक्टेड हैं। सो, हम स्टार्ट करते हैं फॉर्मली कि ये यूनिट क्या है और Emotional Intelligence क्या है। सो Emotional Intelligence में स्टोरीज़ में हमारे पास हमेशा एक मोमेंट ऑफ क्राइसिस आता है। बहुत सी कहानियाँ रिप्रेजेंट करती हैं जहाँ एक इमोशनल मोमेंट आता है जहाँ कैरेक्टर को एक इमोशनल और मोरल डिसीजन मेकिंग करनी पड़ती है। आ, जब बच्चे उस डिसीजन को पढ़ते हैं जो वो कैरेक्टर करता है तो वो ये समझना चाहते हैं कि उसने ये डिसीजन क्यों किया और इस मोरल डिसीजन के आउटकम क्या हैं। इस तरीके से बच्चों को एहसास होता है कि हमारी ज़िंदगी में भी बहुत से ऐसे मोमेंट ऑफ क्राइसिस आते हैं जहाँ हमें कुछ मोरल और इमोशनल डिसीजंस करने पड़ते हैं और ये डिसीजंस हमें डायरेक्शन देते हैं। वाया कैरेक्टर बच्चे लर्न करते हैं कि क्या सही डिसीजन लिए जाते हैं मोमेंट ऑफ क्राइसिस में। अब मोमेंट ऑफ क्राइसिस क्या है यहाँ हम इस कहानी में देखते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी है, गूजी गूजी चेन ने 2004 में लिखी थी और उसके अंदर एक इंटरेस्टिंग मोमेंट ऑफ क्राइसिस ये है कि क्रोकोडाइल का एग गलती से डक्स के एग के साथ हैच हो जाता है और मामा डक को बिल्कुल नहीं पता कि ये क्रोकोडाइल का एग है। मामा डक जो है जैसे वो सारे एग्स हैच करती हैं, इस एग को भी हैच कर लेती हैं और इस एग को जब वो हैच करती हैं तो बाद में इसमें से क्रोकोडाइल का बेबी निकलता है। मामा डक उसे अपना ही बेबी समझती हैं और उसे बहुत प्यार से पालती हैं। सो क्रोकोडाइल जो है, बेबी क्रोकोडाइल, वो मामा के साथ वो तमाम काम करता है जो उसकी सिबलिंग्स और डक्स करते हैं। सो, एक दिन तैरते तैरते वो अपने जैसे क्रोकोडाइल्स को देखता है और वो रियलाइज़ करता है कि ये तो बिल्कुल मेरे जैसे दिखते हैं, पर ये डक तो नहीं है। वो क्रोकोडाइल उससे पूछते हैं कि तुम कहाँ से आए हो। जब वो बताता है कि मेरी मामा तो डक हैं, क्रोकोडाइल उस पर हंसते हैं और उसे कहते हैं कि तुम्हारी नेचर है डक्स को खाना, ना कि उसे अपनी फैमिली समझना। तो तुम अपनी नेचर को और हमें देखो, हम तुम्हारी फैमिली हैं, फॉलो your nature और डक्स को लेके आओ ताकि आज हम एक इंटरेस्टिंग सा और डिलिशियस सा डिनर करें। सो क्रोकोडाइल एक मोमेंट ऑफ क्राइसिस से गुजरता है। Now baby crocodile को एक मोरल डिसीजन लेना है। सो, वो मोरल डिसीजन ये लेता है कि वो अपनी फैमिली के साथ आके क्रोकोडाइल्स को भगा देता है और वो अपनी नेचर से लड़ता है, पर वो अपनी फैमिली को बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज़ होने नहीं देता। आपका क्या ख्याल है, क्या उसने सही फैसला किया?
It's a very interesting story. अगर वो ये फैसला ना करता, कोई और फैसला करता, तो फिर क्या होता? क्या हमारी ज़िंदगी में भी ऐसे मोरल डिसीजंस आ सकते हैं या मोमेंट्स आ सकते हैं जहाँ हमें एक अजीब व गरीब किस्म के मोमेंट में हम एंटर हो जाएं और हमें सख्त डिसीजंस लेने पड़ें या हमें इमोशनल और मोरल डिसीजंस लेने पड़ें? एक और बहुत इंटरेस्टिंग कहानी है, इसको सिर्फ मोरल्स तक ना रखें, इमोशंस तक भी सोचें। बच्चों को हम मल्टीपल इमोशंस से इंट्रोड्यूस करवाते हैं। आपके सामने कहानी है द स्कार। स्कार पर्टिकुलरली ये कहानी है एक ऐसे बच्चे की जिसकी मदर का इंतकाल हो जाता है और फिर वो अपने फादर को उस तकलीफ़ से निकलते देखता है और वो अपनी तकलीफ़ को भी कंपनसेट करता है जब वो रोज़ाना सुबह उठ के अपनी माँ को याद करता है और उन तमाम रूटीन्स को देखता है जो उसकी माँ उसके साथ करती थी पर फादर अभी नहीं कर पा रहे। वो कैसे इस मोमेंट ऑफ क्राइसिस से निकलता है और वो कैसे अपने फादर की हेल्प आउट करता है और कैसे वो इमोशनल और मोरल डिसीजन मेकिंग करता है। It's a very very interesting story. हमारे पास बच्चों के बहुत से ऐसे लिटरेचर मौजूद हैं जहाँ बहुत से मोमेंट ऑफ क्राइसिस हैं जिससे हम एज अ इंसान गुजरते हैं, और जब हम ये कहानियाँ पढ़ते हैं तो हमें एहसास होता है कि हम भी गुजरेंगे और जो गुजर रहे हैं उनके इमोशंस क्या हैं, उनके डिसीजंस क्या हैं, उन डिसीजंस पे उनके सर्कमस्टेंसेस फ्यूचर के क्या होंगे। सो ये कहानी अवेलेबल है ऑनलाइन फ्री और आप इसको पढ़ सकते हैं। पढ़िए, देखिए और इसको सोचिए कि ये कहानी में इस बच्चे ने क्या किया और कैसे इस क्राइसिस से निकला। सो, और इंटरेस्टिंग कंटेंट के लिए हम दोबारा मिलेंगे। उस वक्त तक के लिए थैंक यू सो मच।